था, आओ सिखा दूं तुम्हें अंडे का फंडा, ये नहीं प्यारे कोई मामूली धंधा। अब गोविंदा को वो नचाने लगे हैं हर एक सभा में, पर गाने के बोल अब उनको बदलने पड़ेंगे। आओ सिखा दूं तुम्हें इलेक्ट्रॉल बॉन्ड का धंधा, ये नहीं प्यारे कोई मामूली धंधा, इसमें छुपा है bjp के सक्सेस का फलसफा। धंधा है गंदा, गंदा है चंदा, चंदे का धंधा, आओ सिखा दूं तुम्हें इलेक्ट्रॉल बॉन्ड का धंधा। आप, आप जरा इस बात को समझिए और सोचिए कि अगर आपको आपका पूरा घर साफ सुथरा रखना है तो पूरे घर का आप कूड़ा कचरा उठाते हो और एक डस्टबिन में डाल देते हो। bjp कहती है कि हमें पूरे भारत से भ्रष्टाचारियों को खत्म करना है, तो भ्रष्टाचारियों को तो आपने सबको इकट्ठे किया, लेकिन कहां रख दिया, कौन सी डस्टबिन में रख दिया? तो bjp नाम के डस्टबिन में आपने सारे भ्रष्टाचारी रख दिए। आज की तारीख में भारतीय जनता पार्टी एक डस्टबिन बन गई है जो समूचे भ्रष्टाचारियों को जहां पर कूड़े कचरे की तरह जमा करके रखा हुआ है। और ऐसे कूड़े कचरे में हमारे यहाँ के भी 40 है जो वहां गए हुए हैं। अब चालीसों के बारे में ज्यादा नहीं बोलना है, पर हमारी बहनें जानती है कि जब हम किसी कपड़े की दुकान में जाते हैं, मार्केट में जाते हैं, तो काउंटर पर, कैश काउंटर पर एक छोटा सा बोर्ड लगाया जाता है और बोर्ड पर लिखा होता है कि एक बार बेचा गया माल दोबारा बिल्कुल भी नॉट एक्सेप्टेबल. जो बिका हुआ है वो फिर कबूला नहीं जाएगा। तो हम महाराष्ट्र की जनता से पूछते हैं कि अगर बिका हुआ माल वापस नहीं लिया जा सकता तो बिका हुआ एमएलए, बिका हुआ एमपी कैसे वापस ले ले हम? क्योंकि जो बिके हुए होते हैं उनका जमीर नहीं होता है। ये धारावी की जनता इस बात पर कैसे विश्वास कर ले कि जिस मातोश्री ने और जिस उद्धव बाला साहब ठाकरे ने जिन लोगों की एक हैसियत बनाई, जिन लोगों को शायद कोई गली कूचे में नहीं जानता था, वही लोग उन लोगों को वर्षा और सह्याद्री पर उनकी चहल पहल बढ़ गई। ये हैसियत बढ़ाने की ताकत सिर्फ और सिर्फ ठाकरे और मातोश्री में है। लेकिन अगर उसी ठाकरे और उसी मातोश्री के साथ ये लोग गद्दारी कर सकते हैं तो भाई हम जनता के साथ तो कभी भी कर सकते हैं। हम कैसे इन पर विश्वास कर ले? मैंने कहा कि मैं राहुल शेवाले पर बिल्कुल ज्यादा बात नहीं करूंगी। कल मदर्स डे है। मदर्स डे यानी बड़ा अहम दिन, माँ और बेटी, माँ और बच्चे का मिलाप। कल एक बेटी महाराष्ट्र में आने वाली है, कल एक बेटी महाराष्ट्र में आएगी जो पिछले 3 साल से अपनी मां के होते हुए बिन मां की बच्ची की तरह भटक रही है पूरे भारत के अंदर। पिछले 3 साल से अपने मां से मिलने के लिए छटपटा रही है। जो रिंकी बक्सला इंसाफ मांग रही थी कि राहुल शेवाले ने मेरा यौन शोषण किया है। राहुल शेवाले, थलैवा भाई जी, अगर आपके दक्षिण भारत में प्रज्वल रेवन्ना होगा ना तो हमारे यहां शेवाले है।
Rahul Shewale के खिलाफ वो फरियाद लगा रही थी और कह रही थी कि मुझे इंसाफ चाहिए। दुबई में उसे अंदर कर दिया। ताकत देखिए, क्या ताकत बढ़ गई है, कितना पैसा बढ़ गया है, पूंजीपति जो बन गया है, कपटालिस्ट बन गया है। वहां से बेचारी आ गई, पूरा करियर बर्बाद हो गया। वो इंसाफ मांग रही थी और उसी पर झूठे केस दायर कर लिए। पैसा बोलता है ना, बाप बड़ा ना भैया, और सबसे बड़ा रुपया। क्या कहेंगे भैया हम तो, क्या कहेंगे इन लोगों के कहने। इनके साथ अब और एक है बंदा, कौन है वो? गोविंदा। गोविंदा कभी कभार मुझे गोविंदा बड़ा अच्छा लगता था, मेरा काफी फेवरेट हीरो था, बड़ी अच्छी कॉमेडी कर लेता था। गोविंदा का एक गाना भी बड़ा मेरा बड़ा अपना बहुत चहेता गाना था, मेरा फेवरेट सॉन्ग था। गाना था, आओ सिखा दूं तुम्हें अंडे का फंडा, ये नहीं प्यारे कोई मामूली धंधा। अब गोविंदा को वो नचाने लगे हैं हर एक सभा में, पर गाने के बोल अब उनको बदलने पड़ेंगे। आओ सिखा दूं तुम्हें इलेक्ट्रॉल बॉन्ड का धंधा, ये नहीं प्यारे कोई मामूली धंधा, इसमें छुपा है bjp के सक्सेस का फलसफा। धंधा है गंदा, गंदा है चंदा, चंदे का धंधा, आओ सिखा दूं तुम्हें इलेक्ट्रॉल बॉन्ड का धंधा। इसी इलेक्ट्रॉल बॉन्ड से जिन्होंने पैसे कमाए हैं, इसमें छुपा है bjp के सक्सेस का फलसफा। धंधा ऐसे दे देकर एमपी और एमएलए खरीदने की बात करते हैं। ऐसे कुछ लोगों ने रिंकी बक्सला पर क्या क्या जातियां की कि पिछले तीन साल से उसकी जमानत ना हुई। आज उसका इंटरिम बेल ऑर्डर हुआ है, आज उसका इंटरिम बेल ऑर्डर हुआ है। कल वहां गोवंडी पुलिस स्टेशन पर सुबह साढ़े ग्यारह बजे आएगी अपनी हाजिरी देने। मैं डर रही हूं, मुझे डर है अंदर, क्योंकि मैं एक मां हूं, एक बेटी की मां हूं, कि शायद कल अगर रिंकी बक्सला यहां आई तो कहीं उसकी जान को खतरा तो नहीं। यह बात भरी सभा में इसलिए कह रही हूं, पूरी मीडिया के सामने कह रही हूं, ताकि हमारे पुलिस भाई ध्यान रखे कि कल गोवंडी में शायद उसकी जान को खतरा हो सकता है। कल वो अपनी मां से मिलने वाली है, कल मदर्स डे है। बचाइए, बचाइए हमारी एक बहन को जो इंसाफ के लिए खड़ी हुई है। बहनें जरा समझ ले, धारावी की जो हालत है और धारावी की जो फिक्र है, धारावी की फिक्र वही कर सकता है जो धारावी के दुख दर्द को समझ सकता है। मुक्त संवाद के माध्यम से हम आए थे धारावी में, मुक्त संवाद के माध्यम से धारावी के हर एक तबके में जाकर लोगों से मिल रहे थे। पापड़ बेलती महिलाएं थी, कह रही थी, मैंने कहा अरे आपको तो बिल्डिंगें बनाई दी जाएगी, आप बिल्डिंगों में रहिए ना। उन्होंने कहा ताई बिल्डिंग में पापड़ का जो आटा है वो कूटेंगी कैसी, कैसे कूटेंगे? अगर पांच साल लगातार कूटते रहे तो पूरी बिल्डिंग नीचे आ जाएगी। पापड़ अगर बेल लिए तो सुखाएंगे कहां ताई? पापड़ सुखाने के लिए जगह कहां है? हम कुम्हार गली में गए थे जहां पर मटके बना रहे थे हमारे भाई बहन, कह रहे थे ताई धूप नहीं मिलेगी तो मटका कहां सुखाएंगे, मटका कैसे बनाएंगे, बारिश के दिनों में क्या होगा ताई हमारा हश्र। कितने ही लोग हैं। ये धारावी, ये धारावी एक मिनी इंडस्ट्री है, ये धारावी, लेकिन इस धारावी पर नजर किसकी है?
इस धारावी पर नजर है हमारे मोदी जी के अहम दोस्त की। वो अहम दोस्त जिनके बारे में बौखलाकर दो दिन पहले हमारे मोदी जी ने बात की और कहा, अरे कांग्रेस तो अदानी अंबानी का नाम लेना भूल गई है, क्या अदानी अंबानी ने बोरियां भर भर के पैसा दिया है? अरे वाह मोदी जी, आपको कैसे पता चला कि पैसे बोरियों में आते हैं भला? आपको कैसे पता चला मोदी जी कि चोरी का पैसा है? और अगर मोदी जी आपको पता है कि पैसा चोरी का है तो ईडी उधर क्यों नहीं भेज रहे हैं? भेजिए ना, काहे ईडी के लोग बैठा के रखे हैं आपने? भेजिए अदानी अंबानी की तरफ ईडी, क्योंकि वो अदानी अंबानी पैसे के बलबूते पर हमारे धारावी के भाई बहनों की जिंदगियां, उनके खुशहाल घर तहस नहस किए जा रहे हैं। उनको बीकेसी टू जो बनाना है, और उस बीकेसी टू के खिलाफ लड़ कौन रहे हैं? तो हमारी वर्षाताई गायकवाड़ लड़ती है, हमारी वर्षाताई डट कर लड़ती है, आगे आती है। हमारी एक बहन एक बाबा साहब की शेरनी डट के सामने आती है और उसके साथ उतनी ही ताकत से, उतनी ही ताकत से एक बहन के लिए अपना फर्ज निभाते हुए एक बड़ा ही दिलेर भाई आदरणीय उद्धव साहब खड़े हो जाते हैं। ये मशाल की लौ ऐसे ही नहीं जला रहे हैं हम। ये मशाल की लौ किसी एक सांसद को चुनने के लिए नहीं, किसी एक एमपी को बनाने के लिए नहीं, ये मशाल की लौ इसलिए जलानी है ताकि इसकी, इसकी जो आंच है ना, ये आंच उधर अदानी और अंबानी को लगनी चाहिए, उस अदानी तक ये आंच पहुंचनी चाहिए। इसलिए यहां मशाल जलानी जरूरी है। जो लोग हमें टेकन ग्रांटेड कहते हैं और जिन लोगों को लगता है कि हमारा क्या बिगाड़ोगे, बहनें जरा ध्यान दे, क्योंकि घर के मामले में हम काफी इमोशनल होती है। तो बहनें ध्यान दे कि अगर इस बार अगर चूक गए ना, जरा भी चूक गए तो हाथ धोना पड़ेगा। इतनी इतने सालों की हमारी बसी बसाई जिंदगियां, हमारी खुशहालियां, क्योंकि वो कह रहे हैं कि हम यहाँ के लोगों को कहाँ शिफ्ट करेंगे, तो बोले उधर जहां नमक बनाने की जगह है हम उधर बनाएंगे। क्यों? हमारा बचपन यहाँ गया, हम यहाँ के स्कूलों में पढ़े, हम यहाँ खेले, हम यहाँ, हम यहीं पर पैदा हुए, यहीं पर परवरिश हुई, यहीं पर हम में से कितनों ने आखिरी सांस ली, यहीं के किसी स्मशान घाट पर हमारे अंत्य संस्कार हुए होंगे। आप हमें यहां से खदेड़ देना चाहते हो, किसकी खातिर? अदानी की खातिर। तो हम कहते हैं कि उस अदानी के खिलाफ, चाहे वो कितना भी बड़ा क्यों न हो, उस अदानी के खिलाफ बड़ी ताकत के साथ सीना तान कर यहां पर खड़े हैं आदरणीय उद्धव साहब, जो डट कर लड़ेंगे। लेकिन आपका साथ चाहिए बहनें, आपका साथ चाहिए भाइयों।
आज की तारीख में यहां तीन चरण का चुनाव हुआ है। थलेवा भाई जी, महाराष्ट्र के अंदर तीन चरण का चुनाव हुआ है और जिस तरह की एनालिसिस की जा रही है, आलोचक और विश्लेषक बता रहे हैं कि ये पूरा इलेक्शन bjp के हाथ से छूटता जा रहा है। तभी तो मोदी जी बौखला गए हैं, कभी मंगलसूत्र की बात कह रहे हैं। किसने छीने हमारे मंगलसूत्र? मोदी जी, हिंदू मुस्लिम का दंगा फसाद करके यहाँ मंगलसूत्र आपने, आपकी विचारधारा ने छीने हैं। दस वर्षों से, पिछले दस वर्षों से यहाँ रोजगार नहीं है। हमारी कितनी ही माएँ अपने बच्चों को पढ़ाने के लिए, उनकी नौकरियों की अर्जियां भरने के लिए अगर पैसे नहीं तो मंगलसूत्र को गिरवी रखते हुए अपने बच्चों की पढ़ाई कर रही है। मोदी जी, मंगलसूत्र किसने छीने हैं, जरा बताइए। फिर उनको लगा कि अरे यार ये तो पैतरा नहीं चल रहा है तो कुछ और पैतरा करता हूं, तो बोलने लगे असली और नकली शिवसेना, हम नकली हैं। तो मोदी जी को बताना पड़ेगा, मोदी जी अगर ये शिवसेना आपको नकली लगती है ना, तो जब जब कभी सीटों के बंटवारों की बात होती थी, जब जब हमारे वंदनीय बाला साहब भी थे और सीटों के बंटवारे की बात होती थी, तो क्या होता? अडवाणी जी होंगे, अटल जी होंगे, मातोश्री पर आते थे, मुंडे साहब होंगे, गडकरी जी होंगे, मातोश्री पर आते थे। उनके बाद उद्धव साहब ने बागडोर थमा थाम ली। तो उद्धव साहब से बात करने के लिए मोदी होंगे, शाह होंगे, फडणवीस होंगे या उनके झंगुर मंगुर लोग होंगे, सारे मातोश्री पर आते थे। अगर लगता है कि एकनाथ शिंदे की शिवसेना असली है तो काहे टेंभी नाके पर नहीं गए, काहे टेंभी नाके पर जाकर सीटों के बंटवारे की बात नहीं की? अगर एकनाथ शिंदे असली शिवसेना है तो एकनाथ शिंदे को इतना तक हक क्यों नहीं दिया कि बाकी सीटों का छोड़ दीजिए, पर कल्याण में उन्हीं के पुत्र की उम्मीदवारी, श्रीकांत शिंदे को प्रत्याशी डिक्लेयर करने की तक अनुमति आप लोगों ने नहीं दी। आप बात करते हो नकली और असली की, लेकिन खैर छोड़िए। तो आप क्या कहने लगे हैं? अब कहा उन्होंने कि मेरी और उद्धव जी की काफी मित्रता है। देखिए ये क्या कर रहे हैं, एक एक प्रेस रिपोर्टर को बुलाते हैं और कोपचे में इंटरव्यू कराते हैं। इनकी इतना, इनके छप्पन इंच सीने में इतनी हिम्मत नहीं है कि सौ डेढ़ सौ प्रेस पत्रकारों को बुला ले और इकट्ठे इंटरव्यू दे दे, इतनी हिम्मत नहीं है। एक एक को बुलाएंगे, कोपचे में इंटरव्यू करेंगे। इंटरव्यू कौन? तो पार्टी शायद टूट जाती है, बिखर जाती है, लेकिन आम आदमी पार्टी के चार चार नेता, संजय जी होंगे, सिसोदिया साहब होंगे, आप होंगे, इतने सारे लोगों को अंदर डालने के बावजूद आम आदमी पार्टी टूटी नहीं, बिखरी नहीं, बल्कि ज्यादा ताकत से उभर कर आई। हम साथ ही साथ अरविंद जी से और मंच पर विराजित थलैया जी से भी कहना चाहेंगे कि महाराष्ट्र के अंदर भी हमारे शिवसेना के बड़े अहम लीडर आयुष्मान संजय राउत साहब को जब इन लोगों ने सलाखों के पीछे कर दिया तो इनको लगा कि राउत साहब को अगर हम सलाखों के पीछे करेंगे तो शायद शिवसेना टूट जाएगी, पर ये शिवसेना है और हम बार बार कहते हैं कि घमंड तो अक्सर पहाड़ों का भी टूटा जाता है।
मोदी का घमंड हम तोड़ने के लिए महाराष्ट्र के लोग बड़ी ताकत के साथ तैयार हैं। और हम उस दौर से भी गुजरे हैं जब कुछ लोग थे कि मोदी के एजेंट बनकर, हम जिसे महाराष्ट्र में मुनीम कहते हैं, फडणवीस साहब जैसे कुछ मुनीमों को लगा था कि अब तो शिवसेना खत्म हो गई, शिवसेना पार्टी नहीं रही। शायद फडणवीस जी भी पछतावा करते होंगे और अपने ही अंधेरे में जब एकांत में बैठते होंगे तो शायद अपने आप को थप्पड़ लगाते होंगे कि हाय मैंने इस किस मनहूस घड़ी पे कह दिया, क्योंकि मेरे मालिक मोदी जी तो नंदुरबार में आके कह रहे हैं कि उद्धव जी आइए, मेरे पास आइए, मेरी तरफ आइए। उद्धव जी, इतने उद्धव जी छाए हुए हैं मोदी जी के सर पर कि महाराष्ट्र तो महाराष्ट्र, तेलंगाना में भी जब जाते हैं तो उद्धव जी के बगैर उनका भाषण पूरा नहीं हो रहा है। ये वही bjp है जो महाराष्ट्र में और पूरे भारत में भ्रष्टाचार को खत्म करने की बात कर रही थी। आप सोचिए भाई और बहनों, मैं राहुल शेवाळे पर ज्यादा बात नहीं करूंगी, बात ना करने की कुछ वजह भी है। आप, आप जरा इस बात को समझिए और सोचिए कि अगर आपको आपका पूरा घर साफ सुथरा रखना है तो पूरे घर का आप कूड़ा कचरा उठाते हो और एक डस्टबिन में डाल देते हो। bjp कहती है कि हमें पूरे भारत से भ्रष्टाचारियों को खत्म करना है, तो भ्रष्टाचारियों को तो आपने सबको इकट्ठे किया, लेकिन कहां रख दिया, कौन सी डस्टबिन में रख दिया? तो bjp नाम के डस्टबिन में आपने सारे भ्रष्टाचारी रख दिए। आज की तारीख में भारतीय जनता पार्टी एक डस्टबिन बन गई है जो समूचे भ्रष्टाचारियों को जहां पर कूड़े कचरे की तरह जमा करके रखा हुआ है। और ऐसे कूड़े कचरे में हमारे यहाँ के भी 40 है जो वहां गए हुए हैं। अब चालीसों के बारे में ज्यादा नहीं बोलना है, पर हमारी बहनें जानती है कि जब हम किसी कपड़े की दुकान में जाते हैं, मार्केट में जाते हैं, तो काउंटर पर, कैश काउंटर पर एक छोटा सा बोर्ड लगाया जाता है और बोर्ड पर लिखा होता है कि एक बार बेचा गया माल दोबारा बिल्कुल भी नॉट एक्सेप्टेबल, जो बिका हुआ है वो फिर कबूला नहीं जाएगा। तो हम महाराष्ट्र की जनता से पूछते हैं कि अगर बिका हुआ माल वापस नहीं लिया जा सकता तो बिका हुआ एमएलए, बिका हुआ एमपी कैसे वापस ले ले हम? क्योंकि जो बिके हुए होते हैं उनका जमीर नहीं होता है। ये धारावी की जनता इस बात पर कैसे विश्वास कर ले कि जिस मातोश्री ने और जिस उद्धव बाला साहब ठाकरे ने जिन लोगों की एक हैसियत बनाई, जिन लोगों को शायद कोई गली कूचे में नहीं जानता था, वही लोग, उन लोगों को वर्षा और सह्याद्री पर उनकी चहल पहल बढ़ गई। ये हैसियत बढ़ाने की ताकत सिर्फ और सिर्फ ठाकरे और मातोश्री ने। लेकिन अगर उसी ठाकरे और उसी मातोश्री के साथ ये लोग गद्दारी कर सकते हैं तो भाई हम जनता के साथ तो कभी भी कर सकते हैं।
हम कैसे इन पर विश्वास कर ले? मैंने कहा कि मैं राहुल शेवाळे पर बिल्कुल ज्यादा बात नहीं करूंगी। कल मदर्स डे है। मदर्स डे यानी बड़ा अहम दिन, माँ और बेटी, माँ और बच्चे का मिलाप। कल एक बेटी महाराष्ट्र में आने वाली है, कल एक बेटी महाराष्ट्र में आएगी जो पिछले तीन साल से अपनी माँ के होते हुए बिन माँ की बच्ची की तरह भटक रही है पूरे भारत के अंदर। पिछले तीन साल से अपने माँ से मिलने के लिए छटपटा रही है। जो रिंकी बक्सला इंसाफ मांग रही थी कि राहुल शेवाळे ने मेरा यौन शोषण किया है। राहुल शेवाळे, थलैवा भाई जी, अगर आपके दक्षिण भारत में प्रज्ज्वल रेवन्ना होगा ना तो हमारे यहां शेवाळे है। राहुल शेवाळे के खिलाफ वो फरियाद लगा रही थी और कह रही थी कि मुझे इंसाफ चाहिए। दुबई में उसे अंदर कर दिया। ताकत देखिए, क्या ताकत बढ़ गई है, कितना पैसा बढ़ गया है, पूंजीपति जो बन गया है, कपटालिस्ट बन गया है। वहां से बेचारी आ गई, पूरा करियर बर्बाद हो गया। वो इंसाफ मांग रही थी और उसी पर झूठे केस दायर कर लिए। पैसा बोलता है ना, बाप बड़ा ना भैया, और सबसे बड़ा रुपया। क्या कहेंगे भैया हम तो, क्या कहेंगे इन लोगों के कहने। इनके साथ अब और एक है बंदा, कौन है वो? गोविंदा। गोविंदा कभी कभार मुझे गोविंदा बड़ा अच्छा लगता था, मेरा काफी फेवरेट हीरो था, बड़ी अच्छी कॉमेडी कर लेता था। गोविंदा का एक गाना भी बड़ा मेरा बड़ा अपना बहुत चहेता गाना था, मेरा फेवरेट सॉन्ग था। गाना था, आओ सिखा दूं तुम्हें अंडे का फंडा, ये नहीं प्यारे कोई मामूली धंधा। अब गोविंदा को वो नचाने लगे हैं हर एक सभा में, पर गाने के बोल अब उनको बदलने पड़ेंगे। आओ सिखा दूं तुम्हें इलेक्ट्रॉल बॉन्ड का धंधा, ये नहीं प्यारे कोई मामूली धंधा, इसमें छुपा है bjp के सक्सेस का फलसफा। धंधा है गंदा, गंदा है चंदा, चंदे का धंधा, आओ सिखा दूं तुम्हें इलेक्ट्रॉल बॉन्ड का धंधा।